हमारे सहयोगी ऋषिकेश भी हमारे साथ जुड़े हुए ऋषिकेश का रुख करते हैं। ऋषिकेश, Delhi में क्या स्थिति फ़िलहाल नज़र आ रही है? झारखंड में भी अब चार पॉजिटिव केस के बाद यहाँ पर काफ़ी लोग डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, कहीं आंकड़ा ना बढ़ जाए। Delhi की स्थिति फ़िलहाल क्या है? झारखंड के कई लोग वहाँ फंसे हुए हैं, क्या उनकी सुध वहाँ सरकार ले रही है?
आसिया देखिए, Delhi में 500 से पार कर गया कब का कोरोना वायरस के संक्रमित मरीजों की संख्या, लेकिन देश की राजधानी में अब आसिया इस बात पर चर्चा हो रही है कि 14 अप्रैल के बाद क्या देश में लॉकडाउन को खोला जाए, बंद किया जाए, और उसको लेकर आज जीओएम ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की अहम बैठक हुई रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के नेतृत्व पर उनके घर पे, और उसमें इस बात पर चर्चा हुई आज ग्रुप ऑफ मिनिस्टर में कि जो सप्लाई का चेन है, चाहे वो दवाई के सप्लाई का चेन है या फिर जो खाद्यान्न की आपूर्ति का वो मसला है या फिर देश में जो अन्य जरूरत की चीजें हैं, उसके सप्लाई को कैसे कंटिन्यू किया जाए, क्योंकि जब लॉकडाउन है तो दवाइयां बहुत सारी बंद थी।
जी।
और
ऋषिकेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कुछ तकनीकी खराबी की वजह से उनकी आवाज नहीं आ पा रही थी।
हेलो,
ऋषिकेश, आप अपनी बात पूरी करें।
तो आसिया देखिए, जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर की बैठक हुई उसमें इसी बात पर चर्चा हुई कि सप्लाई को कैसे दुरुस्त किया जाए अन्य राज्यों में, क्योंकि बहुत सारी शिकायतें आ रही थी। मसलन कि लॉकडाउन की वजह से जो दवाई की कंपनियां थी उसमें प्रोडक्शन का काम बंद था और दवाई जिस तरीके से मेडिकल सिस्टम काम कर रहे हैं, तो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स में आज स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि उसे सप्लाई को ठीक करने के लिए जरूरी है कि कुछ फैक्ट्रियों को चालू किया जाए। रामविलास पासवान भी उसमें मौजूद थे, गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद थे। सब लोगों ने कहा, नरेंद्र सिंह तोमर थे, नरेंद्र सिंह तोमर ने सुझाव दिया कि लॉकडाउन को अभी और बढ़ाया जाना चाहिए, ये देश के हित में नहीं है। जो तीसरा संक्रमण है, मास लेवल का जो खतरा है वो अभी भी बरकरार है। तो सरकार की जो चुनौतियां हैं वो इसको लेकर के है। और दूसरी जो आसिया अहम चर्चा हुई उसमें कहा गया कि जो प्रधानमंत्री ने कहा कि जो सांसद हैं एक साल में कम सैलरी तीस परसेंट ले, दो साल का एमपी लेड वो पीएमआरवाई में कंडक्ट करें, कन्वर्ट करें, इसको लेकर हम चर्चा हुई।
जी।
और खुद राजनाथ सिंह ने इसके बाद ट्वीट भी किया कि इसको लेकर बहुत गंभीरता से बात हुई और लोगों ने कैबिनेट के डिसीजन को सराहा है। लेकिन देखिए, अब से थोड़ी देर पहले सोनिया गांधी ने चिट्ठी लिखी है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रधानमंत्री को, और उन्होंने कहा कि अगर सरकार कह रही है कि कोविड नाइन्टीन के खिलाफ वो एमपी लेड के फंड को दो साल नहीं देने पर विचार कर रही है, तीस परसेंट कम सैलरी ले, तो जो संसद भवन जो मेरे पीछे है उसके लिए बीस हजार करोड़ का एक फंड बनाया गया है। इसके खास करके ब्यूटिशियन के लिए, ब्यूटी ब्यूटीफुल बनाने के लिए। सोनिया गांधी ने कहा कि उसे तुरंत तत्काल प्रभाव से उसके रोक दिया जाए और उस पैसे को कोविड 19 के खिलाफ जो महासंक्रमण के खिलाफ जो युद्ध चल रहा है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाए, सरकार के अपने मंत्रालयों के खर्चे को कम कर दिया जाए।
जी।
तो एक तरह से पॉलिटिक्स भी हो रही है, राजनीति भी हो रही है, जो विपक्ष का काम है, विपक्ष की तरफ से चीजें कर रही है। लेकिन सरकार के पास इस बात की चर्चा है कि 14 अप्रैल को लॉकडाउन खोला जाए, नहीं खोला जाए, खोला जाए तो कौन-कौन से सेक्टर को खोला जाए, क्योंकि बहुत सारे राज्यों में, जिसमें एक राज्य झारखंड भी है, झारखंड ने भी जो संकेत दिया उसके मुताबिक कहा गया कि वो 14 अप्रैल के बाद भी लॉकडाउन को राज्य स्तर पर जारी रखना चाहते हैं, क्योंकि वहां संक्रमण का खतरा उन्हें ज्यादा लग रहा है, हेल्थ को और ज्यादा काम करने की जरूरत है। ऐसे 7 राज्य हैं जो लॉकडाउन को कंटिन्यू करने के पक्ष में है, जिसमें महाराष्ट्र है, राजस्थान है, दिल्ली है, ये सब जो शहर हैं वो कह रहे हैं, छत्तीसगढ़ है और उसमें झारखंड भी शामिल है कि वो लॉकडाउन को कंटिन्यू करना चाहते हैं क्योंकि तीसरे स्टेज के संक्रमण का खतरा ज्यादा है। तो संभवतः हो सकता है कि कुछ जगहों को खोला जाए, कुछ जगहों को बंद किया जाए।
जी।
इन सब चीजों पर विचार विमर्श चल रहा है और दिल्ली में राजनीतिक तौर पर इसी की गहमागहमी है।
वाकई तीसरे स्टेज का खतरा ज्यादा ऋषिकेश इसलिए बन रहा है कि उतने बड़ी बड़े पैमाने पर हमारे यहाँ टेस्ट नहीं हो पा रहे हैं।
आसिया।
दुनिया में अगर देखें हम दूसरे देशों को तो वहां पर टेस्ट ज्यादा हो रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ कमी है और टेस्ट बहुत ज्यादा नहीं हो रहे हैं, तो कम्युनिटी स्प्रेड का खतरा ज्यादा बड़ा नजर आएगा लॉकडाउन खुलने के बाद। इस पर शायद गंभीरता से अब विचार भी हो। चलिए, शुक्रिया ऋषिकेश इस तमाम जानकारी के लिए आपका। अपडेट आपसे लेते रहेंगे।